हेलो दोस्तो पेटीम 1 मौई 2043 यानि कि 1 मौई 2023 से अपने कुछ चार्जस में बदलाव किया है यहाँ पर दोस्तो इन्हों ने कुछ चार्जस को घटाया है और कुछ चार्जस को बढ़ाया है तो दोस्तो बेसिकली आज हम इस वीडियो में यही डिसकस करेंगे कि आखिर पे विडियोस सुरू करते हैं. दोस्तों यहां पर आप स्क्रीन पर देख होंगे. यहां पर लिखा हुआ है चेक रिटन दिटू फाइने इननसर डिजन. यहां पर इंका जो पहला चार्ज जसर वो अगर आपका चेक फाइननसर डिजं की वज़े से return होता है तो उस case में पहले आप लोगों से 500 रुपय लिया जाता था लेकिन अब आप लोगों से 1 भी रुपया नहीं लिया जाएगा इसकी अरामा दोस्तो यहाँ पर जो तीसरा जो बार्जस वह है कायस दिपोजिट लोड के इस बैंकिंग पॉइंट इंक्लूडिं ब्रांचेस यहाँ पर इन्हों ने साप साप लिखा है आगर आफ कैस्ट डिपोजिट करते हैं इन्कूलिटिंग ब्रांच से या फिर अपने wallet में load करते हैं तो पहले यहां पर unlimited होता था दोस्तों लेकिन अब आप लोगों से charge किया जाएगा दोस्तों यहां पर 25,000 रुपए तक अगर आप deposit करते हैं या फिर 25,000 रुपए तक अगर आप load करते हैं तो उस case में आप लोगों को कोई भी charge नहीं देना होगा इसकी अगर आप 25,000 रुपए के ऊपर कोई deposit या फिर load करते हैं तो उस case में आप लोगों को per thousand के ऊपर 5 रुपए प्लस GST देना होगा दोस्तों इसकी अलामा दोस्तों इनका जो चौथा charges है वो है cash withdrawal banking point including branches यानि कि अगर आप cash withdrawal करते हैं या फिर banking point से कहीं पर cash withdrawal करते हैं तो यहां पर पहले unlimited होता था लेकिन अब अगर आप 25,000 रुपए तक करते हैं तो उस case में आप लोगो कोई भी charge नहीं देना होगा यानि कि 25,000 रुपए तक अगर आप withdrawal करते हैं तो उस case में आप लोगो एक भी रुपए चार्ज नहीं देना होगा लेकिन इसके अलामा अगर आप 25, 20,000 रुपए के ऊपर कोई withdrawal करते हैं तो उस case में आप लोगो पर 1000 के ऊपर 5 रुपए पर TXN चार्ज देना होगा plus GST दोस्तों TXN यानि कि first billing cycle में first time में अगर आप कोई भी amount निकालते हैं जैसे कि एक बैग आप लोगो आपने 50,000 रुपए निकाला तो उस case में आप लोग चार्जेस है वो है ATM का transaction या फिर micro transaction यानि कि अगर आप ATM कार्ड से कोई micro से transaction करते हैं या फिर micro ATM पेटियम का आता है उससे अगर आप कोई transaction करते हैं तो उस case में आप लोगों मैट्रो सिटी में तीन transaction पर मन्त फ्री दिया जाएगा इसके अलामा 5 transaction आप लोगों को non-metrocity में पर मन्त फ्री दिया जाएगा दोस्तों यहां पर आप लोगों ने काफी सारे बैंकों में देखा होगा कि जहां पर ATM कार्ड पर आप लोगों से issuance charges एक भी रुपया नहीं लिया जाता है लेकिन पेटियम में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर आपका account पेटियम में है तो उस केस में आप लोगों से पहले जो है वो 250 रुपीज issuance charges debit card के उपर लिया जाता था इसकी अलामा दोस्तों 150 रुपय में यहां पर annually charge किया जाता था लेकिन आप यह charges बढ़कर के 250 हो गया है दोस्तों अब आप लोग को issuance charges भी 250 रुपय देना होगा और annually charges भी 250 रुपय देना होगा तो दोस्तों आसा करता हूं आप लोगों को यह वीडियो काफी जादा पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करिए और अपने चैनल finance banking को सब्सक्राइब करिए मने में कुछ doubt हो conclusion हो तो प्लीज कमेंट करिए धन्य बार मिलते है नेक्स्ट वीडियो में